दोस्तों अगर आप जियो का सिम यूज़ करते हैं और रिसेंटली आपने एक नया फ़ोन परचेज किया है या फ्यूचर में आप एक नया फ़ोन परचेज करने वाले हैं एंड आप चाहते हैं जो आपका जियो का फिजिकल सिम था आप उसको eSim में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो कैसे आप ये कर सकते हैं और क्या प्रोसेस रहने वाला है, आज इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप ध्यान से ज़रूर देखिएगा। इनफैक्ट आप वीडियो को कंप्लीट वॉच करते हैं तो आप अपने फिजिकल सिम को eSim में बहुत आसानी तरीके से आप कन्वर्ट कर पाएंगे अपने घर पे बैठे हुए अपने मोबाइल फ़ोन से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ, और चैनल पे आप नए हैं तो मेक श्योर नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो यह है दोस्तों कि अगर आप अपने जियो के फिजिकल सिम को eSim में कन्वर्ट करना चाहते हैं एंड जो फिजिकल सिम आपके पास होगा, आप जिस भी फ़ोन में आप उसको यूज़ करेंगे, तो सबसे पहले आपको ये चेक करना होगा कि जिस फ़ोन में आप eSim यूज़ करेंगे उस फ़ोन में eSim की सपोर्ट करने की कैपेबिलिटी है या नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको इसके लिए आपको जाना होगा इस वेबसाइट पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं और आपके सामने जियो का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको डिवाइस पे सिलेक्ट कर लेना है एंड मॉडल आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। जैसे ही आप चूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपकी कंपेटेबिलिटी का स्टेटस दिखाया जाता है और यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि आपके फ़ोन में eSim सपोर्ट करता है और आप आसानी से अपने फिजिकल सिम को eSim में भी आसानी से कर पाएंगे। तो सबसे पहली बात तो यह दोस्तों कि आपके पास एक Email आईडी होना चाहिए और वो Email आईडी आपके जियो के नंबर के साथ रजिस्टर होना चाहिए। अब देखिए आप में से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनको ये नहीं पता होगा कि आपका जो जियो का नंबर है उस पर आपका Email आईडी रजिस्टर है या नहीं है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको माई जियो के एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन करना होगा। आपको मेन्यू पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको प्रोफाइल एंड सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद आपको प्रोफाइल पे टिक कर देना है एंड यहाँ पे आपको Email आईडी का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर जिन लोगों का भी यहाँ पे Email आईडी पहले से डला हुआ है वेल एंड गुड, एंड जिन लोगों का नहीं डला हुआ है तो यहाँ पे चेंज का एक बटन मिलेगा। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और एक नया Email आईडी को डाल करके सिंपली आप वेरीफाई करके अपने Email आईडी को अपडेट कर लेंगे। यहाँ पे Email आईडी को अपडेट करने का पूरा स्टेप दिखाया गया है। जैसे ही आप यहाँ पे चेंज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको Email आईडी डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। सक्सेसफुली आपको ओटीपी एंटर करना होगा और यहाँ पे जो आपका नया वाला Email आईडी है वो यहाँ पे डल जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जिस भी फ़ोन में आप अपने eSim को लगाना चाहेंगे, या तो आप आईफोन में लगाना चाहेंगे या तो आप सैमसंग के फ़ोन में लगाना चाहेंगे, तो सिंपली आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा और यहाँ पे जनरल पे आप टाइप करेंगे। बेसिकली ये मैं आईफोन के लिए बता रहा हूँ। सेटिंग में आप जाएंगे, यहाँ पे जनरल का एक सेक्शन मिलेगा। उसके बाद अबाउट सेक्शन में जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे ई I D और नीचे आपको I M E I number देखने को मिलेगा। तो सिंपली दोस्तों आपको अपना ई I D number और I M E I number को कॉपी करके एक जगह पे रख लेना है, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा यहाँ पे काम पड़ने वाली है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले स्टेप में आपको करना क्या है, आपको सिंपली अपने मैसेज बॉक्स को ओपन करना है और यहाँ पे आपको एक मैसेज टाइप करना होगा 199 में। ये इसके कस्टमर का नंबर है और सिंपली आपको टाइप क्या करना होगा, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं सिंपली आपको लिखना होगा G E T E S I M, उसके बाद आपको एक स्पेस देना होगा। उसके बाद सिंपली आपका जो 32 डिजिट का ई I D number जो आपने वहाँ पे कॉपी किया था वो आप डाल देंगे। उसके बाद आप स्पेस दे देंगे। उसके बाद 15 डिजिट का जो आपका I M E I number था वो आप डालकर और यहाँ पे 1299 पर सेंड कर देंगे। यहाँ पे स्टेप भी आपको दिखाया गया है। अब जैसे दोस्तों इस स्टेप को आप कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पे सेकंड नंबर पे आपको ये देखने को मिलता है, इस प्रकार का आपको मैसेज देखने को मिलता है। यहाँ पर मैसेज में आपको साफ साफ देखने को मिलता है जो आपने यहाँ पे इनिशिएट किया है eSim को अपग्रेड करने के लिए, उसका रिक्वेस्ट आपके जियो के सर्वर पे चला गया है और यहाँ पे जो आपका 19 डिजिट का वर्चुअल eSim नंबर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में आपको ये देखने को मिलता है, आपको मैसेज करना होगा, यानी आपको कंसेंट में रिप्लाई करना होगा, वन आपको यहाँ पे रिप्लाई करना होगा। यहाँ पे आप फिर से देखिए आपको वन रिप्लाई करना है। उसके बाद आपको एक नोटिफिकेशन यहाँ पे देखने को मिलता है। नोटिफिकेशन के बाद दोस्तों आपको eSim एक्टिवेशन का डिटेल देखने को मिलता है। यहाँ पे लिखा हुआ आपको देखने को मिलता है to activate your eSIM for Jio number use the below details on your handset to complete the configuration if not done already. उसके बाद दोस्तों तीसरे स्टेप में आपको अपना कंसेंट शेयर करना है। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, 10 मिनट के अंदर कंपनी क्या करेगी, आपको एक कॉल करेगी, कॉल आपको रिसीव होगा और उस कॉल पे दोस्तों आपको अपना कंसेंट सेंड करना है, यानी आपको बताना है कि आप अपने फिजिकल सिम को इस सिम में कन्वर्ट करना चाहते हैं और आपको प्रेस करना होगा वन और शेयर कर देना होगा। इस पे ये ऑटो ऑटोमेटिकली कॉल आपका आ जाएगा। जैसे ही आप वन दबा करके और सेंड कर देंगे आपको कॉल आ जाएगा, आपको कंसेंट दे देना है कि हाँ मैं अपने फिजिकल सिम को इस सिम में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ये मैसेज देखने को मिलता है और यहाँ पे आपका अपग्रेड सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है और जो आपका फिजिकल सिम है वो काम करना बंद कर देगी एंड आपके फ़ोन में नो नेटवर्क का मैसेज भी देखने को मिलना शुरू हो जाएगा। अब ये काम करने के बाद दोस्तों जो आपका आईफोन है सिंपली आपको उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद एक नोटिफिकेशन आपको वहां पे भी देखने को मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा data plan. Data plan install करने के लिए सिंपली आप नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉल डेटा प्लान पे आप यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि जो आपका सेटिंग है, सेटिंग में जाने के बाद आपको मोबाइल डेटा और यहाँ पे नीचे आप देखेंगे सेकेंडरी का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे सिंपली एक्टिवेशन होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे ऑन भी देखने को मिलेगा जब सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो आपका जियो का eSim है सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है और आपका रिफ्लेक्ट कर जाएगा under mobile data. Next step में दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे सिंपली आप अपने सेटिंग को ओपन करेंगे अपने आईफोन में, उसके बाद मोबाइल डेटा पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद नीचे आपको ऐड डेटा प्लान या ऐड eSim का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा।
यहाँ पे आप देखेंगे आपका जियो का जो सिम है यहाँ पे ऐड हो चुका है, यहाँ पे साफ साफ आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपने जियो के सिम पे क्लिक करेंगे, ऐड डेटा प्लान पे आप क्लिक करेंगे। ऐड डेटा प्लान पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वेट करना है थोड़ा सा और प्रोसेस होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इंस्टॉल हो रहा है आपका डेटा प्लान एंड यहाँ पे एक्टिवेटिंग का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा और लास्ट में आपको यहाँ पे ऑन का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा जब फाइनल यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको लास्ट में दो घंटे वेट करने होते हैं एंड जो आपका फिजिकल सिम से eSim में आप कन्वर्ट कर रहे थे, लास्ट में जो eSim आपका कन्वर्जन है वो वहाँ पे कंप्लीट हो जाता है एंड आप उस सिम से अब कॉल कर सकते हैं या इंटरनेट का यूज़ कर सकते हैं। एक और चीज़ दोस्तों, बहुत सारे लोगों का यहाँ पे डाउट है कि अगर हम अपने जियो के फिजिकल सिम से eSim में आते हैं तो जो हमारा पहले से प्लान था, जो हमारा पहले से डेटा है, क्या खत्म हो जाएगा, हम उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। यानी दोस्तों जो आपका पहले से प्लान चल रहा था, जो आपका पहले से रिचार्ज चल रहा था, आप अपने eSim में कन्वर्ट किए हैं तो आराम से आप उसको यूज़ कर पाएंगे, आपको कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो दोस्तों यही एक अच्छा और आसान प्रोसेस है जिसके माध्यम से आप अपने जियो के फिजिकल सिम को eSim में कन्वर्ट कर पाएंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ, और चैनल पे आप नए हैं तो मेक श्योर नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।